रीसाइकलिंग बिस्नेस कैसे शुरू करें? कच्रे और रद्दी की मात्रा दिन बदिन तेजी से बढ़ती जा रही है तिवाली के समय में तो ये और भी बढ़ जाती है क्योंकि हर कोई घर की सफाई करता है जिसके कारण कच्रा और रद्दी भी ज्याधा मात्रा में निकलता है ऐसे में रीसाइकल करनी का बिस्निस एक काफी अच्छा आइडिया है भारत में कम लागत पे हो सकने वाले इस बिस्निस में ग्रोट का भी काफी अच्छा स्कोप है ये business MSME के अंडर आता है और एक छोटे इस तरका business है अच्छी location और कबारी वालों की अच्छी जानकारी के साथ इस business की शुरुआत की जा सकती है कई तरह के material recycle हो सकते हैं आप अपने हिसाब से किसी को भी चुन सकते हैं तो चलिए जानते हैं इस business के बारे में लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें भारत में plastic recycling के business का scope बहुत अच्छा है एक plant लगाने के लिए आपको 50 से 500 square feet की जमीन देखनी होगी इसके साथ ही आपको कुछ high level मशीनों जैसे grinder, एंगलो मशीन, granule maker, cutter, तॉलने की मशीन आधी की जरूरत पड़ेगी मशीनों को चलाने के लिए बिचली का इंतजाम भी बढ़िया होना चाहिए प्रदूशर कंट्रोल बोर्ट से अनुमती लेने के लिए आपको फीज देनी होगी जमीन के कीमत हटा भी दें तो मशीन, लेबर, प्लास्टिक कच्रा खरीदना आधी जैसे सब काम मिला कर आपका खर्च लगबग 20 लाख रुपे तक हो जाएगा पेपर रिसाइकलिंग पेपर रिसाइकलिंग का बिजनस काफी समय से चला आ रहा है ये सबसे सरल, ट्रडीशनल और फेमस बिजनस है कागस काफी ज्यादा मात्रा में इस्तमाल किया जाता है और रिसाइकलिंग से इसकी सप्लाई निरंतर बनी रहती है यह business model काफी सरल है रद्दी की availability होने के कारण इस business में raw material भी आसानी से मिल जाता है आप 3 से 15 लाग के बीच invest करके अपना paper recycling plant शुरू कर सकते हैं कागस की demand पूरी दुनिया में काफी जादा है इसलिए आप चाहें तो एक level आगे बढ़कर अपनी recycle की हुए कागस को export करके profit कई गुना बढ़ा सकते हैं हलागे घरेलू market में भी आप इस business में 11 से 16 परसेंट तक का profit कमा सकते हैं यह सबसे ज्यादा profit देने वाली ऐसी industry है जिसमें भारी मात्रा में कच्रा उत्पादित होता है फूट वेस्ट को energy और power में बदला जा सकता है बचे हुए खाने पीने के आइटम को खान में बदल कर आप अपना fertilizer brand बना सकते हैं market में फूट वेस्ट आसानी से मिल जाता है देखा जाये तो काफी कम investment में आपको इस business में लगभग 15 प्रतिशत का ठीक ठाक profit हो जाएगा इसलिए ये option काफी बहतर है electronic waste recycling cadmium, phosphorus, lead आदी जैसे electronic waste काफी फादे मंद होते हैं लेकिल electronic कच्रे में कुछ खतरनाक metal होने के कारण आपको सावधान या बरतनी चाहिए इसी कारण आपकी टीम में experts का होना बहुत जरूरी है आपको सरकार द्वारा दिये गए मांदंडों के मताबिक जरूरी अनुमतियान लेनी होंगी और अपने दस्ता waste तयार करवाने होंगे बस थोड़े इहतियातों को बरत कर आप इस business में अपने investment पर एक अच्छा return पा सकते हैं अगर आपके पास recycle plant लगाने के लिए पैसा नहीं है तो आप अपना waste collection center खोल सकते हैं जहां नगर निगम या अन्य लोग अपनी रद्दी जैसे plastic, aluminum, cane, food waste, paper आदे डाल पाएं जमा किये गए कच्रे को चाट कर आप related business या दूसरे बड़े recycling centers को बेच सकते हैं इसमें आप 9 से 12% तक का margin कमा सकते हैं इसके लिए आपको बस अपना center खोल दे और अपनी कच्रा उठाने वाली गाड़ी के आने जाने के लिए संबंधित अधिकारियों से अनुमती लेनी होगी समय के साथ आप बढ़ेंगे और business में भी इस्थेता आएगी business के जमने और अच्छी कमाई करने के बाद आप अपना खोद का recycling plant शुरू कर सकते हैं